जय हिंद दोस्तों, अगर आप भी 2022 में पॉलिटेक्निक करने की सोच रहे हैं और आपने कोई भी इंट्रेंस एग्जाम या फिर कोई भी वन डे एंट्रेंस एग्जाम नहीं दिया है तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने के लिए बीटीयूपी ने बहुत ही आसान रास्ता निकाल करके ला दिया है, जिससे कि अगर आपने अभी तक कोई भी एंट्रेंस एग्जाम या फिर एग्ज़ाम नहीं दिया हुआ है, फिर भी आप 2022 में काउंसलिंग करा सकते हैं और पॉलिटेक्निक कर सकते हैं। दोस्तों, यूपी में अगर हम बात करें तो पॉलिटेक्निक की 1.6 यानी एक लाख साठ हज़ार टोटल सीटें अभी तक खाली हैं, जो कि आप देख रहे होंगे कि काउंसलिंग की लास्ट चरण चल रहा है। और अभी भी पूरे यूपी की अगर बात करें हम तो केवल अड़तीस हज़ार दो सौ इकसठ छात्रों ने ही पॉलिटेक्निक के लिए एडमिशन लिया है, जबकि टोटल जो सीटें थी वो थी दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस। दोस्तों, सोच लीजिए आप, दो लाख अट्ठाईस हज़ार सीटों में से केवल अड़तीस हज़ार स्टूडेंट्स ने ही पॉलिटेक्निक के लिए एडमिशन लिया है। तो क्या आप यही समझेंगे कि लोग पॉलिटेक्निक से दूर भाग रहे हैं, छात्र पॉलिटेक्निक करना बिल्कुल भी नहीं चाह रहे हैं। इसी को देखते हुए अभी भी केवल अस्सी हज़ार स्टूडेंट ने काउंसलिंग कराया है, जिसमें कि केवल और केवल अड़तीस हज़ार स्टूडेंट्स ने ही अभी तक काउंसलिंग के द्वारा एडमिशन पाया हुआ है। दोस्तों, यही सब देखते हुए बीटीयूपी यानी जो कि आपका पॉलिटेक्निक का मेन संस्था है, जो कि आपका एग्जाम वगैरह कंडक्ट कराता है, इन्होंने एक बहुत ही अहम फैसला लिया है कि अगर 2022 में जो भी स्टूडेंट शामिल न हो सके एग्ज़ाम में, उन्होंने एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दिया, तो इच्छुक अभ्यर्थी अनुदानित यानी जो आपके एडेड कॉलेजेस होते हैं, इसके साथ साथ प्राइवेट कॉलेज और पार्टनरशिप निजी जितने भी पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, पूरे यूपी की बात कर रहे हैं हम, तो वो बिना किसी एग्ज़ाम दिए डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। चलिए हम आगे आपको बताएंगे कि कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं, क्या इसका प्रोसीजर होने वाला है। संयुक्त प्रवेश परीक्षा के प्रभारी सचिव रामरतन सिंह जी का कहना है कि इच्छुक अभ्यर्थी जो भी पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो स्टूडेंट ऐसे हों जिनको अभी तक काउंसलिंग में कोई कॉलेज अलॉट ही नहीं हुआ हो, तो वो भी स्टूडेंट इसमें काउंसलिंग करा सकते हैं। इसके लिए आपको केवल दो सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन शुल्क देना होगा और आप काउंसलिंग करा पाएंगे और कोई भी कॉलेज आसानी से चूज कर पाएंगे, उसमें आप एडमिशन ले पाएंगे। अन्य सभी जानकारियाँ आपको Jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। आठ अक्टूबर तक जिन्होंने अभी तक पंजीकृत कर लिया होगा, यानी आठ अक्टूबर के अंतर्गत जिन्हों छात्रों ने अभी तक काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन कर रखा होगा, उनको नौ और दस यानी आज तक चॉइस फिलिंग का, यानी कॉलेज में किस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वो आप आज तक चूज कर पाएंगे। ग्यारह अक्टूबर को सीट आवंटन होगा। ग्यारह अक्टूबर को आपको ये पता चलेगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है और कौन सा नहीं हुआ है। इसके बाद बारह से चौदह अक्टूबर के बीच में आप जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पर जा कर के एडमिशन अपना कंफर्म करा सकते हैं। इस चरण में सीट आवंटित न होने की दशा में अगर आपको इस चरण में भी कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं होता है, आपको सीट अलॉटमेंट नहीं होता है, तो उस कंडीशन में आपको अगले चरण में काउंसलिंग कराने का पूरा मौका दिया जाएगा। आप नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग जब भी होगी उसमें आप काउंसलिंग करा पाएंगे। इसके लिए आपको दोबारा ये ढाई सौ रुपये का फ़ी पेमेंट नहीं करना होगा, ठीक है। आठवें चरण तक आपकी जो भी काउंसलिंग होगी, आठवें चरण तक आप काउंसलिंग में दोबारा से काउंसलिंग कराते जाएंगे जब तक आपको कॉलेज अलॉट न हो जाए। दोस्तों 2022 की अगर बात कर लें तो 2022 में टोटल दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस सीटों के लिए काउंसलिंग कराई गई थी, यानी दो हज़ार दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस टोटल सीटों के लिए 2022 में पॉलिटेक्निक का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था, इंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था, जिनमें कि केवल अस्सी हज़ार स्टूडेंट ने अभी तक, अगर हम सिक्स्थ राउंड की काउंसलिंग तक की बात कर लें तो केवल अस्सी हज़ार स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने काउंसलिंग कराया और उनमें से केवल अड़तीस हज़ार स्टूडेंट को ही कॉलेज अलॉट हुआ। वहीं अगर हम टोटल सीटों की तुलना में पास छात्रों की बात कर लें तो 2022 में केवल एक लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ साठ छात्र ही प्रवेश परीक्षा में पास हुए, यानी वो एलिजिबल थे कि वो काउंसलिंग करा सकते थे। तो अब ये डिपेंड नहीं करता है कि आप काउंसलिंग में पास थे या फिर फेल थे, आप किसी भी अपने इच्छानुसार कॉलेज में डायरेक्ट जाकर के एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए आपको Jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पर आप जा कर के डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ढाई सौ रुपये आपको इसके लिए चार्ज देना होगा और आप काउंसलिंग करा पाएंगे। आपको जो भी कॉलेज चाहिए वहाँ पर आपको कॉलेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाएगा। अगर आपको कॉलेज चूज करने के बाद भी कॉलेज अलॉट नहीं होता है, उस कंडीशन में आप नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग जब भी होती है उसमें फिर से आवेदन कर सकते हैं। उस कंडीशन में अगर आपको फिर से कॉलेज अलॉट नहीं हो सकता है, नहीं हो पाता है, तो आप किसी भी कॉलेज में जहां पर भी सीट अवेलेबल हो पता करके वहां पर आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो ये साफ कर दिया है BTUP ने। तो आप अगर पॉलिटेक्निक में 2022 में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप तुरंत Jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए और वहां पे अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करिए। अगर आपको रजिस्ट्रेशन वगैरह करने नहीं आता है तो आपको चैनल पर हमारे बहुत सारी वीडियोज मिल जाएंगी जिसमें बताया गया है कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, चॉइस फिलिंग कैसे करना है, कॉलेज को लॉक कैसे करना है, फीस फीस पेमेंट कैसे करना है, एवरीथिंग आपको काफ़ी डिटेल में बताया गया है।